Studyiq ias, अब तैयारी हुई affordable।
Hello guys, uh, welcome to studyiq. तो दोस्तों today we are going to move towards the next lecture, that is lecture number 20, uh, part 2। तो लेक्चर नंबर 20 के ऊपर थोड़ा सा शिफ्ट होते हैं। अभी तक तो हम लोगों ने कल तक थोड़ा सा एक बैकग्राउंड ही देखा हुआ था। बैकग्राउंड जो हम लोगों ने देखा हुआ था उसमें वी हैड ऑलरेडी सीन कि कैसे ये पूरा का पूरा बैटल डेवलप्ड हुआ, एंड वो बैकग्राउंड थोड़ा सा हमेशा समझना ज़रूरी था, बिकॉज अगर क्वेश्चंस आते हैं तो as far as optional is concern as well as GS is concern, मैंने जितने भी बैटल रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो थोड़े से बैकग्राउंड ओरिएंटेड ज़्यादा देखे हुए हैं। तो दैट्स वाई मैंने आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड इलेबोरेटली कल वाले सेशन में समझा के रखा था exactly what happen in the battle of Panipat और the background of battle of Panipat. Today we have to move towards the next aspect कि अब ये बैटल फील्ड में एग्जैक्टली हुआ क्या। तो बाय अक्टूबर 1760 हमने देखा था कि रिवर्स डायरेक्शन में दोनों आर्मी एक दूसरे के सामने आ चुकी थी एंड डिप्लोमेटिक वॉरफेयर में Ahmad Shah Abdali had become victorious because उसके supply line via Meerut, Allahabad, Delhi open थे। मराठास के लिए नॉर्थ में कोई भी बेसिकली एंटिटी उनको सपोर्ट करने के लिए भी रेडी नहीं थी and they had basically entered into area जहाँ पे उनका कोई पॉलिटिकल प्रेजेंस भी नहीं रहा था। तो इन दैट कैपेसिटी फाइनली ये बैटल फील्ड में मराठास आर्मी जो हंगर की तरफ ही चली गई and rather than dying with a hunger we will die on the battle field, ये वाले स्लोगन जो अब Maratha आर्मी कमांडर ने लगाने चालू भी कर दिए थे। एंड उसी चक्कर में अल्टीमेटली 14 जनवरी 1761 को अर्ली मॉर्निंग वॉरफेयर चालू हुआ। ये वॉरफेयर में अल्टीमेटली हमको दिखाई देता है कि Afghan forces and Maratha forces में अफगान फोर्सेस की पावर बहुत ज़्यादा थी। अफगान फोर्सेस के पास खुद के 42,000 अफगान सोल्जर तो थे ही, एंड अफगान सोल्जर के पास फिर फर्दर 32,000 की रोहिला फोर्सेस जो है वो भी अवेलेबल थी। एक रफली हम लोग पकड़ के चलते हैं कि एक फिर भी अगर आप जोड़ोगे तो 80,000 के अप्रॉक्सीमेटली जो फोर्सेस जो थी वो अफगानिस्तान ने गैदर करके रखी हुई थी। एंड इसमें अगर आप सप्लाई लाइन वगैरह ऐड करें तो अफगानिस्तान की जो फोर्सेस जो थी वो 1 लाख के अराउंड हमको लोकल लेवल पे दिखाई दी है। On the other hand Maratha forces का एक रफ एस्टिमेट जाता है 45,000 से लेके 60,000 के बीच में। तो 45 से 60,000 के बीच में जो है इनका बेसिकली हम लोग को दिखाई देता है कि फोर्सेस थी, बट अनफॉर्चुनेटली इनके लिए एक और प्रॉब्लम क्या था कि टू था टू लाख अप्रॉक्सीमेटली पिलग्रिम जो अपने साथ लेके आए थे नॉर्थ इंडिया में, वो खाली पीली के बैटल ऑफ पानीपत के लाइन में फंस गए। इन्हीं के साथ अल्टीमेटली आर्मी थी, बट आर्मी ऑफ वॉरफेयर खेलने वाली थी एंड आर्मी के पीछे ये लोग खड़े थे। इनफैक्ट ये पिलग्रिम के वजह से ही शॉर्टेज ऑफ फूड कैंप भी Maratha कैंप में आया हुआ था कि जो खाना should have been given to the soldier, अब वो खाना जो बढ़ गया सोल्जर एंड पिलग्रिम के बीच में। एंड आफ्टर इसी के चक्कर में जो सप्लाई लाइन जो है, जो should have been open up by Maratha military commander Sadashivrao Bhau, जो अल्टीमेटली ओपन नहीं हो पाए। तो ये एंगल के बीच में आपको समझना पड़ेगा कि बैटल जो है काफ़ी सिग्निफिकेंट था एंड ये बैटल इसी की वजह से सिग्निफिकेंट नहीं था कि basically sheer amount of the force. We are talking about 1761, जहाँ पे दुनिया अब मॉडर्निटी की तरफ आ चुकी थी।
हम जो आज जी रहे हैं वो मॉडर्निटी का ज़ेनिथ माना जाता है, बट यहाँ पे modern military technology and modernity चालू हो चुकी थी। By this particular period of time Plassey भी हो चुका था, ब्रिटिशर्स यूरोपियन राइवलरी इंडिया में अनफोल्ड हो चुकी थी एंड यूरोपियन मिलिट्री टेक्नोलॉजी का एक हैवी प्रेजेंस इंडिया में दिखाई दिया है। एंड यही मिलिट्री जो प्रेजेंस जो है हमको दोनों जगह पे दिखाई दी है, जिसमें अल्टीमेटली कुछ कुछ मिलिट्री टेक्नोलॉजी हमको समझनी भी पड़ेगी। ये हम लोगों ने समझा था even with Mughal army and even with ultimately Sultanate army जो एक ज़माने में इंडिया में इन्वेजन करके आई हुई थी। एंड वही वाली मिलिट्री टेक्नोलॉजी अल्टीमेटली यहाँ पे भी सिग्निफिकेंट है। ये मिलिट्री टेक्नोलॉजी समझे बिना वी कैन नॉट अंडरस्टैंड कि how exactly Marathas give a valiant fight and how exactly ultimately Ahmad Shah Abdali became victorious in this upcoming warfare. सबसे पहले हम लोगों को दिखाई देता है झाम्बुराक गन। ये झाम्बुराक गन जो है बेसिकली लाइट कैनन गन मानी जाती है। As you can see over here कि इसको आप बेसिकली ऊँट के ऊपर रखोगे एंड ऊँट के ऊपर रख के अल्टीमेटली आप इसको बचाओगे। ये लाइट कैनन क्यों बोली जाती है? बिकॉज इसमें बॉम्ब डालना एंड इसको फायर करना is quite easy as compare to the heavy cannon जो मराठास लेके आए थे। मराठास के पास अप्रॉक्सीमेटली 200 प्लस कैनन्स थे ड्यूरिंग दिस पर्टिकुलर वॉरफेयर। तो अब दुनिया कितनी आगे निकल गई थी यू कैन क्लियरली इमेजिन। हमने देखा था कि कज़ान जो बाबर अपने ये लेके आए थे कैनन, उसको कज़ान बोला करते थे, तो वो सिर्फ बीस ही लेके आया था। एंड मराठास के पास अब यहाँ पे 200 प्लस कैनन भी है एंड ये 200 प्लस कैनन के साथ साथ उनको चलाने वाले जो basically best artillery man India में माने जाते थे उस ज़माने में, इब्राहिम खान गार्दी, वो भी मराठास के कैंप में ही थे। But ultimately Zamburak gun is significant. इस बेसिकली 2000 झाम्बुराक गन जो है बैटल फील्ड में प्रेजेंट थी। ये लाइट कैनन गन्स थी एंड ये लाइट कैनन के वजह से अल्टीमेटली आप अपोजिशन आर्मी का एक लार्ज स्केल क्या कर सकते हो, मैसेकर कर सकते हो। वैसे इंडिया में हमने पहले ही देखा था कि मस्केट्स अवेलेबल थे। मस्केट राइफल जो है एक ज़माने में किसके ऊपर चला करती थी, तो एक ज़माने में बेसिकली मैचलॉक के ऊपर चला करती थी। If you remember musket with matchlock हम लोगों ने देखा था जो बाबर इंडिया में लेके आया था बंदूकची में। तो बंदूकची बाबर के जो थे उसमें हम लोगों ने देखा हुआ था कि मिलिट्री टेक्नोलॉजी एंड आफ्टर उसका जो डिफेंसिव पैरामीटर है ताबर चंगी फॉर्मेशन, रूमी फॉर्मेशन एग्जैक्टली कैसे वर्क करता था। बट ये वाली जो राइफल है ये इंडिया में अभी भी चल रही थी and in that capacity rifle का प्रॉब्लम हमने देखा हुआ था कि क्या था कि पहले आप बंदूक पकड़ोगे, गन पाउडर ऊपर से डालोगे, उसको दबाओगे, देर आफ्टर गोली उसमें डालोगे, उसको भी दबाओगे एंड देर आफ्टर एक बात जो है आपको बेसिकली यहाँ पे ज्वाइन करनी पड़ती थी, बात बेसिकली अंदर डालोगे एंड देर आफ्टर इसको जलाओगे, बेसिकली क्या करोगे जलाओगे। ऐसा इसको मैच लॉक बोला जाता है कि बेसिकली इसका जो लॉक है ये ट्रिगरिंग मैकेनिज्म पे नहीं था, मैच के ऊपर था। माचिस से अल्टीमेटली आपको जलाना पड़ेगा, उसके बिना आप ये बंदूक फायर नहीं करोगे। एंड देर आफ्टर मैच से जलाओगे एंड देर आफ्टर एम लोगे, वो बात बेसिकली अंदर जाएगी, पार्क होगा, गोली बाहर आएगी एंड टारगेट पे लगेगी। तो मैच लॉक वाली टेक्नोलॉजी हमने देखी थी। ये मैच लॉक अब ऑर्डिनरी मिलिट्री टेक्नोलॉजी इंडिया में बन चुकी थी, हर एक आर्मी के पास इसका प्रेजेंस था।
मराठास के पास भी थे एंड मराठास के साथ साथ अल्टीमेटली किन के पास थे, तो अब्दाली के पास भी थे। दूसरा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट जो है फ्लिंट लॉक। फ्लिंट लॉक भी अब बेसिकली इंडिया में आने चालू हो गए थे। ये फ्लिंट लॉक जो है बेसिकली ट्रिगरिंग मैकेनिज्म के ऊपर चलने वाली बंदूक है। एज यू कैन सी इसमें डायरेक्टली ट्रिगर है कि अल्टीमेटली आप क्या करोगे, अब बेसिकली आप जो है बेसिकली गन पाउडर डालोगे, गोली डालोगे एंड देयर आफ्टर डायरेक्टली इसको ट्रिगर करोगे। ट्रिगर से अल्टीमेटली स्पार्क अंदर जमा हो जाएगा एंड स्पार्क जब लगने के बाद वो बारूद फटेगी एंड गोली चली जाएगी। तो फ्लिंट लॉक की वजह से क्या हुआ, जैसे कि हमने देखा हुआ था कि ये प्रोसेस में रफ टाइम पीरियड जो एक से डेढ़ मिनट का लगता है, बट फ्लिंट लॉक से अल्टीमेटली वो टाइम पीरियड आ गया था ट्वेंटी टू थर्टी सेकेंड में, कि अल्टीमेटली हर एक फायर के बाद जो है बीस तीस सेकंड का ही अल्टीमेटली ब्रेक होगा एंड देयर आफ्टर आप अल्टीमेटली आप मार सकते हो। तो फ्लिंट लॉक भी काफ़ी सिग्निफिकेंट है। एंड देयर आफ्टर फिर अल्टीमेटली बायोनेट, बायोनेट जो अल्टीमेटली काफ़ी सिग्निफिकेंट मिलिट्री टेक्नोलॉजी थी जो बेसिकली यूरोपियंस के पास थी। ये बायोनेट का एज सच कोई प्रेजेंस हम लोगों को अभी भी ग्राउंड लेवल पे दिखाई नहीं दिया, even though there is a controversy related कि ब्रिटिशर्स ने बायोनेट अहमद शाह अब्दाली को सप्लाई करके रखी हुई थी। But ultimately bayonet is also quite significant because जब आप बंदूकों की गोली चला रहे हो तो अभी भी बीस से तीस सेकंड जो है वो टाइम पीरियड बीच में लग रहा है कि एक गोली भरो मारो, तो that in that time period जो बेसिकली इन्वेडिंग लोग है या फिर जो सामने वाला फोर्स है दौड़ दौड़ के आपके करीब पहुंच सकता है। एंड हमने पहले ही देखा था कि इंडिया में ब्रेवरी की कोई कमी नहीं है, बस आप इंडियंस के स्ट्राइकिंग डिस्टेंस में ना जाओ। And that's why bayonet significant है कि अगर बंदूक की गोली मारते मारते अगर कोई आपके बेसिकली आमने सामने आ गया तो आपकी आप ही के बंदूक को अल्टीमेटली तलवार के हिसाब से जो है बेसिकली क्या कर सकते हो, यूज़ कर सकते हो। तो बायोनेट मतलब बस ये अटैचिंग वाला पार्ट, ये होता है बेसिकली आपका बायोनेट, जो बेसिकली एक ब्रिटिश इनोवेशन माना जाता है। जब वो इंडिया में आए थे तो उन्होंने इंडिया की जो सिचुएशन है उसके खिलाफ अल्टीमेटली ये वाला जो ये एस्पेक्ट जो है ढूंढ के निकाला था कि बंदूक को एज अ तलवार भी यूज़ कर सकते हैं एंड बंदूक को एज अ फायरिंग मैकेनिज्म भी यूज़ कर सकते हैं। बिकॉज अल्टीमेटली फायर करने वाला जो बंदा है उसको सिर्फ बंदूक चलाने की टेक्नोलॉजी, उसको क्लोज कॉम्बैट में अल्टीमेटली हथियार चलाने की टेक्नोलॉजी नहीं पता, टेक्निक नहीं पता। And that's a bayonet is significant कि एटलीस्ट अगर कोई चलते चलते आपके ऊपर आ जाए तो आप एटलीस्ट अपने आप को डिफेंड कर पाओ। तो ये भी एक काफ़ी सिग्निफिकेंट एस्पेक्ट रहा है। इनफैक्ट ब्रिटिशर्स जो है ये हमेशा से बायोनेट चार्ज के ऊपर चलने वाली फोर्स हुआ करती थी। ब्रिटिशर्स का bayonet charge is world famous. ये बायोनेट चार्ज जो है बेसिकली ब्रिटिशर्स का इन्वेंशन था, इनोवेशन था कि अल्टीमेटली ब्रिटिश फॉर्मेशन में ये बायोनेट फॉर्मेशन हुआ करते थे और इसका एक सिग्निफिकेंट चार्ज जो है ब्रिटिशर्स ने करना सीख लिया था। बट इन एनी केस बायोनेट भी बैटलफील्ड में थे ऐसा माना जाता है, इसके ऊपर कॉन्ट्रोवर्सी है, तो आप इसको लिख भी सकते हो नहीं भी लिख सकते हो, it is absolutely fine. And फिर इसके अलावा फिर अल्टीमेटली Maratha जो है Obviously now they were the cavalry based force, तो कैवलरी में हमने पहले ही देखा था कि ultimately chain mail jacket and thereafter helmet, ये दोनों चीज़ें सिग्निफिकेंट थी। ये वाली technology by and large Babur के पास भी अवेलेबल थी। इफ़ यू रिमेंबर कि हेलमेट हो सकता है, चेन मेल हो सकता है, ये same military technology even Vikramaditya Hemu के पास भी थी when he had ultimately died in the second battle of Panipat, जब बैराम खान ने अल्टीमेटली एक तीर जो है किसके ऊपर चला दिया था, हेमू के आँख के ऊपर ही चला। तो वाई ओनली आँख? तो because of this particular you can say that military technology कि बॉडी में पियर्स करना है तो करोगे कहाँ से? चेन मेल का जैकेट है, उसके ऊपर लैमेलार जैकेट भी आपने लगा के रखा हुआ है, मतलब एक हैवी आयरन प्लेट जो आपको यहाँ पे नीचे दिखाई देगी। इनके जो बेसिकली शर्ट के अंदर वाला जो एरिया होता था, यहाँ पे भी एक बेसिकली आयरन पैड डाला दिया जाता था अंदर, एंड आयरन पैड की वजह से इनको बॉडी को पेनिट्रेट करना मुश्किल था। तो अल्टीमेटली एक ही जगह बचेगी जहाँ पे ultimately you had to shoot, ultimately एक तो आई या फिर एक तो हेड। एंड अल्टीमेटली वाला एस्पेक्ट आपको यहाँ पे भी दिखाई देगा कि जिसके अंदर ये सारी कमांड है, विश्वासराव भाऊ, ये विश्वासराव भाऊ के आग के जस्ट ऊपर गोली लगी है, मतलब इन्होंने जो हेलमेट पहना था यहाँ पे कहीं तो अल्टीमेटली पेनिट्रेट उनको हुआ था and ultimately he had died. And ultimately अगर वो मरते हैं, हिंदू आर्मी है, ब्राह्मणिकल आर्मी है, राजा मर गया तो बेसिकली अल्टीमेटली आर्मी क्या करेगी, उल्टे पाव भाग जाएगी। मराठास के साथ हुआ भी वही। तो मराठास का जो हेलमेट चेन मेल सिग्निफिकेंट था एंड मराठास के पास भी ultimately musket as well as bayonet जैसे जो एस्पेक्ट जो थे वो अवेलेबल थे, जो हम लोग को यहाँ पे दिखाई देता है। एज आई टोल्ड यू, ये कॉन्ट्रोवर्शियल मैटर है, ऑप्शनल में थोड़ा सा इन डिटेल हम इसको पढ़ते हैं, बट अभी के लिए वही याद रखो कि यूज़ भी कर सकते हो, नहीं भी कर सकते हो। As far as battle is concern, then battle को अल्टीमेटली मैं थोड़ा सा इलेबोरेटली तो आपको नहीं पढ़ाऊंगा, बट थोड़ा बहुत जो आइडिया मैं आपको बैटल फील्ड की दूंगा। तो battle field again pitch battle है। हमने पहले वाले बैटल भी देखे हुए थे कि सारे बैटल हमेशा क्या होते थे, ये पिच होते थे। अगर आपको एक सिग्निफिकेंट बैटल की बात करनी है तो that particular battle has to be pitch battle, open battle होना चाहिए। सामने वाली आर्मी और आपकी आर्मी जो एक दूसरे के सामने खड़ी होनी चाहिए। तो अल्टीमेटली पिच बैटल जो है खेले कैसे जाएंगे, तो सबसे पहले जो मराठास अवेलेबल थे, मराठास नॉर्थन साइड से थे। तो मराठास का बैटल लाइन काफ़ी सिग्निफिकेंट था। सेंटर में अल्टीमेटली फिर सदाशिव राव भाऊ खुद खड़े थे अलॉन्ग विथ विश्वास राव भाऊ। तो विश्वास राव, सदाशिव राव ये बेसिकली सेंटर में खड़े थे अपने हुजूरत कैवलरी के साथ। हुजूरत कैवलरी इफ यू रिमेंबर हमने देखा हुआ था कि ये कौन सी कैवलरी थी, तो रफली 22 से लेके 25,000 की कैवलरी थी जो बाजीराव ने बना के रखी थी, जो इंडिया की सबसे क्रीम कैवलरी मानी जाती थी उस पीरियड ऑफ टाइम में। तो सेंटर में ये लोग खड़े थे। एंड आफ्टर अल्टीमेटली अगर हम लोग देखें तो लेफ्ट से अगर चालू करें तो लेफ्ट में हम लोगों को दिखाई देता है कि बेसिकली इनकी जो आर्टिलरी फोर्स थी वो इन्होंने लगा के रखी हुई थी।
आर्टिलरी फोर्स किसके अंडर थी? तो इब्राहिम खान गार्दी के अंडर। आर्टिलरी फोर्स को अल्टीमेटली फिर डिफेंस देने के लिए एक बड़ा कैवलरी का विंग जो है इन्होंने यहाँ पे खड़ा करके रखा हुआ था, जिसका basically by and large we can say कि ये जो है दैट इज बेसिकली चार्ज जो है वो था बेसिकली दमाजी गायकवाड़ के अंडर। तो गायकवाड़, गायकवाड़ ऑफ बड़ौदा आपने सुना भी होगा, तो दमाजी गायकवाड़ के अंदर जो है बाय एंड लार्ज ये चार्ज था। इनके साथ साथ फिर विट्ठल सिजेद, श्रीदेव का भी नाम लिया जाता है। ये सारे नाम अगर ऑप्शनल में रहोगे तो ही याद रखने, जीएस में रहेंगे तो just for the knowledge purpose आप इसको ले सकते हो। वैसे अल्टीमेटली लेफ्ट साइड की अगर हम लोग बात करें तो लेफ्ट साइड में हमको दिखाई देता है कि सबसे पहले जो है शमशेर बहादुर थे। Now Shamsher Bahadur is basically son of Bajirao and Mastani and thereafter he was ruler of Banda also. Banda का जो एरिया है वो अल्टीमेटली शमशेर बहादुर को मराठाज ने देके रखा हुआ था, बिकॉज पूना में इनका कोई बेसिकली स्थान नहीं बचा था। Poona is Brahminical city and वहाँ के जो ब्राह्मण थे उन्होंने सदाशिवराव भाव को एज ए हिंदू मानना भी मना करके रखा हुआ था एंड देयर आफ्टर सदाशिवराव भाव को अपने बेसिकली एरिया से हमेशा बाहर ही रखते थे। तो इनको बांदा, बांदा इज इन उत्तर प्रदेश, बांदा के नवाब जो है दे आर बेसिकली अभी भी आपको दिखाई देंगे जो बाजीराव एंड मस्तानी के लीनिएज माने जाते हैं। बट इन एनी केस सदा ये जो है बेसिकली शमशेर बहादुर के बाजू वाला जो विंग था वो काफ़ी सिग्निफिकेंट था। ये विंग जो बेसिकली बाय एंड लार्ज दो लोगों में डिवाइडेड था। एक पर्टिकुलर विंग जो बेसिकली जंकोजी सिंधिया के अंडर था एंड एक विंग जो है बेसिकली मल्हार राव होलकर के अंदर था। ये वही मल्हार राव होलकर है जो बेसिकली अल्टीमेटली बैटल फील्ड में ट्रेचरी के लिए जाने जाता है। एंड वैसे अब इनके अंडर अगेंस्ट कौन खड़ा है, तो अहमद शाह अब्दाली का फोर्स खड़ा हुआ है जो दिल्ली की तरफ से चार्ज कर रहा था, कि दिल्ली की तरफ से ऊपर था। तो Ahmad Shah Abdali obviously at the centre. Ahmad Shah Abdali के सामने जो था बेसिकली दो प्रॉपर विंग हमको दिखाई देते हैं एंड इसमें से जो बेसिकली राइट विंग था ये शाहवाली के अंडर था। ये जो शाहवाली के अंडर बेसिकली विंग विंग था, ये शाहवाली वाला विंग हमको दिखाई देता है, काफ़ी सिग्निफिकेंट है because he was wazir of Ahmad Shah Abdali and इसी के पास अल्टीमेटली 2000 वो झाम्बुरा गन जो थी वो भी अवेलेबल थी। इसके साथ साथ फिर जो लेफ्ट हैंड साइड वाला जो विंग था अब्दाली के साइड से, ये भी काफ़ी सिग्निफिकेंट है बिकॉज ये किसके अंडर था, तो ये था बेसिकली शुजाउद्दौला के अंडर। तो Shujauddaula himself as I told you battle field में जो बेसिकली प्रेजेंट था। एंड आयरनी देख लेना, शुजाउद्दौला अपने नागा साधुस के साथ ही यहाँ पे खड़ा था, जिनके हम लोगों ने बात भी करके रखी थी इफ यू रिमेंबर कि बैटल ऑफ बक्सार के टाइम पे नागा साधुस टेन थाउजेंड नागा साधुस का चार्ज दिया था शुजाउद्दौला ने, जो अल्टीमेटली सक्सेसफुल नहीं हुआ एंड जिसकी वजह से हिंदू मुस्लिम वाले जो रायट्स या फिर हिंदू मुस्लिम डिसयूनिटी जो है नॉर्थ इंडिया में काफ़ी ज़्यादा फैली थी during that period of time. यही नागाज ने अल्टीमेटली संन्यासी रिबेलियन किया हुआ था, जिसके ऊपर लेटर ऑन हम लोग पढ़ेंगे भी कि बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय का या फिर बंकिम चंद्र चैटर्जी का आनंद मठ नॉवेल जो है यही संन्यासी रिबेलियन के ऊपर है। अल्टीमेटली इन लोगों ने शुजाउद्दौला के लिए अपनी जान भी दी। जान देने के बाद अल्टीमेटली इनके लिए लॉस ऑफ एम्प्लॉयमेंट भी हुआ बिकॉज शुजाउद्दौला ने सरेंडर किया एंड सरेंडर करके जाके ultimately treaty of subsidiary alliance जैसे इंस्ट्रूमेंट साइन कर लिए एंड उसके बाद में अल्टीमेटली गड़बड़ तो होनी थी, बट वो वाला एंगल हम लोग आगे देखेंगे। इसी के साथ साथ हमको दिखाई देता है कि बेसिकली इसके साथ दो और विंग जो है यहाँ पे अवेलेबल थे। ये वाला शाह पसंद खान का है, नाम नॉट सिग्निफिकेंट, बट ये वाला विंग थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है बिकॉज ये नाजिब खान रोहिला का विंग है, was in direct contact with Holkar during the warfare. And thereafter अगर हम लोग इनके राइट साइड की अगर बात करें तो राइट साइड के जो विंग है ये बेसिकली कैवलरी विंग थे इनके, एंड ये कैवलरी विंग भी काफ़ी सिग्निफिकेंट विंग थी। ये जो है basically Rahmat Khan and Aamir Khan, again नाम आर नॉट इंपॉर्टेंट, उनके अंदर थे ना। ये बेसिकली बैटल लाइन फॉर्मेशंस हमेशा इंपॉर्टेंट होते हैं। हमने देखा हुआ था कि जो भी बंदा वॉर जीतता है, वॉर हारता है, वो बेसिकली ग्राउंड पे हारता है। एंड ग्राउंड पे आप क्या करते हो, स्ट्रेटेजिक ब्लंडर या फिर मिस्टेक करते हो। ये मिस्टेक हम लोगों ने पृथ्वीराज चौहान की भी देखी हुई थी, जो basically second battle of Tarai में घुरिड़ के हाथों हार के आए थे। ये मिस्टेक हम लोगों ने इब्राहिम खान लोदी की भी देखी थी, जो अल्टीमेटली बाबर के हाथों में फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत में हारा था। एंड अब यही मिस्टेक कोई ना कोई तो सदाशिवराव भाऊ एंड आफ्टर फिर विश्वासराव भाऊ जो है करने भी वाले थे। अल्टीमेटली बैटल बहुत डिटेल में नहीं जाऊंगा, बट जस्ट ऊपर ऊपर से समझाता हूँ कि बेसिकली चार्ज जो चालू हुआ इब्राहिम खान गार्दी से चालू हुआ। एंड इब्राहिम खान गार्दी के तोहफू के अंडर जो है बेसिकली कैवलरी फोर्स जो है वो डायरेक्टली आई भी गई। यानी ये कैवलरी फोर्सेस आने के बाद अफरा तफरी मची। अफरा तफरी मचने के बाद ये कैवलरी उल्टे पाव भागना जाना चालू हो गई। In fact historians and military strategist वही मानते हैं कि this was a golden opportunity for the entire Maratha camp कि अगर एक कोऑर्डिनेटेड अटैक इसी पीरियड ऑफ टाइम से यहाँ से एंड सेंटर से हो जाता, Afghan would have lost the battlefield. But इसमें प्रॉब्लम क्या हुआ? प्रॉब्लम यहाँ पे हुआ कि जैसे ही अल्टीमेटली ये कैनन की बेसिकली बेसिकली जब ये जो है दैट इज चार्ज हुआ कैवलरी फोर्सेस के ऊपर, एंड कैवलरी फोर्सेस अल्टीमेटली जब रिट्रीट होते हुए दिखाई दिए, Damaji Gaikwad who was anti Muslim also and ultimately वो देख भी रहा था कि अगर बेसिकली मॉडर्न आर्टिलरी सक्सेसफुल हो जाएगी तो उनकी कैवलरी बेस्ड फोर्सेस की कोई वैल्यू जो है पेशवा नहीं करेंगे, तो विदाउट लिसनिंग टू पेशवा इन्होंने चार्ज देना चालू कर दिया। But ultimately what he forgotten is basically is that कि ये चार्ज कंटिन्यूसली चालू है एंड अगर आप ये बेसिकली बीच में आओगे तो आपके ऊपर भी अल्टीमेटली ये चार्ज होगा ही होगा। एंड हुआ भी वही कि कैवलरी फोर्सेस ने अपना बैटल लाइन तोड़ा, अल्टीमेटली बैटल फील्ड के बीच में आके खड़े रह गए and ultimately Ibrahim Khan Gardi had no other option but to stop his entire charge which he was basically carrying it out. And इसके वजह से अल्टीमेटली ये कैवलरी को रिग्रुप होने का मौका मिला एंड ये कैवलरी फटाक से रिग्रुप भी हुई, इसमें इन डिटेल अब नहीं जाएंगे, बट रिग्रुप होने के बाद अल्टीमेटली इन लोगों ने अपना उल्टा चार्ज करना चालू किया। ऑब्वियसली कैवलरी फोर्स ने इनका कैवलरी जो रोक के तो रखा, बट अल्टीमेटली लेफ्ट विंग इनके लिए लेफ्ट विंग इनके लिए राइट विंग ये डेड हो गया था by the time period of 11-12 in the afternoon. And ये जैसे ही डेड हो गया देन यहाँ पे बेसिकली हुई ट्रेचरी कि अल्टीमेटली नाजिब खान रोहिला के इशारे के ऊपर मल्हार राव होलकर जो है ये बैटलफील्ड में अचानक से रिट्रीट लेते हुए हमको दिखाई दिया। एंड रिट्रीट होने के बाद अल्टीमेटली ये वाली जो शाह पसंद खान की कैवलरी है उसका चार्ज अल्टीमेटली फिर अहमद शाह अब्दाली ने किया।
साइमल्टेनियसली अपने जाम्बुरा गन भी अहमद शाह अब्दाली ने बेसिकली सेंटर से जो है वो खोलने चालू कर दिए। अब इसकी वजह से प्रॉब्लम क्या हुआ, मराठास का लेफ्ट विंग कोलैप्स हो चुका है, कैवलरी फोर्सेस आर्टिलरी फोर्सेस दोनों जो अपना पावर एग्जॉस्ट कर चुकी है। एंड फाइनली राइट विंग में अल्टीमेटली मल्हार राव होलकर जैसा मिलिट्री कमांडर फील्ड से गायब। तो ये देखते ही अल्टीमेटली फिर जनकोजी सिंधिया जो है ये अपना विंग छोड़ के जो है सेंटर की तरफ चले गए। बट इन दैट कैपेसिटी जो हड़बड़ी मची, इसका वजह से जो एक्चुअल चार्ज यहाँ से हो रहा था इनको रोकना चाहिए था, ये रोक ही नहीं पाए। Finally in the battle field ultimately यहाँ से जो है सिग्निफिकेंट चार्ज गया, सेंटर से सिग्निफिकेंट चार्ज गया, एंड जो बेसिकली ये दोनों चार्जेस आए उसके वजह से फिर अल्टीमेटली सदाशिवराव भाऊ एंड विश्वासराव भाऊ को बैटल फील्ड में उतरना पड़ा। एंड ये बैटल फील्ड में जैसे ही उतरे, देन अहमद शाह अब्दाली ने पहले ही वो सेटिंग करके रखी हुई थी कि बैटल फील्ड में अल्टीमेटली हमको विश्वासराव सदाशिवराव भाऊ को तो मारना ही मारना है। एंड हुआ भी वही, जो अफरा तफरी अल्टीमेटली मची कि बाय द आफ्टरनून 3 PM से लेके समवेयर अराउंड 4 PM के बीच में फाइनली दोनों की डेड बॉडीज जो है इनको मिली, दैट इज अब्दाली को मिल गई, and that was considered as the end of the warfare. ये वॉरफेयर में अल्टीमेटली हुआ क्या, तो इब्राहिम खारदी खान गार्दी जो है ultimately he was captured and he was ultimately brutally brutally torture. मैंने आपको टॉर्चर का तरीका भी पहले बता के रखा होगा था हुआ था। It will all start with your nails, पहले नेल्स निकाले जाएंगे, देर आफ्टर आपकी आंखें जो है सलिया डाल के फोड़ी जाएगी, गर्म सलिया जो आपकी आंखों में घुसाई जाती है, and there after skin peel off करना है लोग चालू कर देते हैं। It will start from the leg and there after it will go to the torso. Finally जब बेसिकली आपकी पेट फाड़ा जाता है तो पेट की स्किन स्किल ऑफ करने के लिए जो सर्जिकल ब्लेड रखते थे इनके पास नहीं थे, तो पेट जो एकदम लास्ट में काटा जाता था, बस पेट काटने का तो ultimately will dead. But it is one of the most gruesome type of the death जो है ये मीडियल इंडिया का टॉर्चर का बेसिकली एक तरीका ही हुआ करता था। देर आफ्टर जनकोजी सिंधिया जो इसको जिंदा पकड़ा गया, जिंदा पकड़ने के बाद अल्टीमेटली इसको जिंदा दफन कर दिया गया, जिंदा दफन कर दिया गया। इसके वजह से ultimately Scindia family versus Islamic kingdom जो है काफ़ी सिग्निफिकेंट एस्पेक्ट ऑफ डेवलप्ड होने वाला है। यही जनकोजी सिंधिया के बेसिकली छोटे भाई माने जाते हैं महाजी सिंधिया, जो बैटल फील्ड में अल्टीमेटली अपनी जान बचा के निकल के बाहर आए थे। And that Mahadji Scindia is one of the most significant personality for Maratha politics in the upcoming year. Thereafter ultimately ये जो है that is Shamsher Bahadur, he died in the battle field. Actually battle field में ये घायल हो गए, घायल होकर यहाँ से बाहर निकल भी आए, but ultimately succumb to his injuries. तो शमशेर बहादुर अल्टीमेटली इस्लामिक बंदा ये आर्मी में कर क्या रहा था, because he was son of Bajirao and Mastani. And ultimately यही शमशेर बहादुर के फिर जो सक्सेसर है they are ruling the Banda kingdom, जो अभी तक मैंने आपको बता के रखा था। देर आफ्टर अल्टीमेटली दमाजी गायकवाड़ जो है ही अल्टीमेटली रियलाइज कि एवरीथिंग इज लॉस्ट, ये अल्टीमेटली फिर गायकवाड़ में ही भाग गए या फिर अपने बड़ौदा जो इनका एरिया था वहां पे भाग गए, and ultimately that was the end. In fact ये बैटल फील्ड का ये रिपरकशन ही था कि Peshwa versus Holkar and Peshwa versus Gaekwad, ये राइवलरी ऑफ डेवलप्ड हुई, जिसको लेटर ऑन हम लोगों को एंग्लो Maratha वॉरफेयर में डिस्कस भी करना है।
ये वॉरफेयर में जो ट्रेचरी मानी गई थी, ये जो मल्हार राव होलकर ने की एंड देर आफ्टर दमाजी गायकवाड़ के थ्रू हो गई, तो ये ट्रेचरी काफ़ी सिग्निफिकेंट प्रूव होने वाली थी बिकॉज इसके वजह से इंटरनल फैक्शनलिज्म जो है मराठास का वो डेवलप्ड होने वाला था। एंड फाइनली जो दो सबसे इंपॉर्टेंट मिलिट्री कमांडर जो है बेसिकली वो भी मर गए। ये काफ़ी ब्लो था, it was a bloody blow to the entire might of the Maratha, because Maratha ये पर्टिकुलर बैटल फील्ड में ऑलमोस्ट 50,000 प्लस के फोर्सेस लेके आए थे। ये 50,000 प्लस के forces plus 2 lakh army man जो है बेसिकली नॉन कॉम्बैटेंट लेके आए थे। बाय द टाइम पीरियड ये बैटल फील्ड एंड हुआ एंड देर आफ्टर उसके विद इन 1 मंथ जब बेसिकली बचे कुछ Maratha जब बेसिकली महाराष्ट्र की तरफ आए तो only 15,000 could return back. Rest का क्या हुआ, तो एक तो they were इधर captured and converted into slave जो वॉरफेयर में नॉर्मल था, and rest of the people जो है दे वर स्लॉटर्ड। तो ये इस चक्कर में अल्टीमेटली यू कैन सी कि मराठास के लिए एवरीथिंग वाज लॉस्ट। तो ये बैटल हम लोग ऑप्शनल में थोड़ा सा और इन डिटेल जाके पढ़ते हैं। I just told you overall कि अल्टीमेटली ये बैटल फील्ड में हुआ क्या। तो इन दी एंड अल्टीमेटली वही था कि Vishwas Rao had already been killed, thereafter Holkar and thereafter Scindia जो है अल्टीमेटली वापस आए। मल्हार राव होलकर तो भाग ही गया था, इनकी ट्रेचरी के बारे में बाद में पता चला लोगों को एक्चुअल में ट्रेचरी थी इनकी। इन्होंने अल्टीमेटली रीज़न भी दिया था कि भाई देखो मैं बैटल फील्ड से थोड़ा सा रिट्रीट किया था, मैं पीछे वुमन को देखने गया था, but later on now historian के पास कॉन्क्रीट सबूत है to prove this particular aspect. And after as I told you कि जंकोजी सिंधिया तो ultimately died in the battlefield, उनको तो जिंदा ही दफना दिया पानीपत के बैटल फील्ड में अहमद शाह अब्दाली ने। बट अल्टीमेटली उन्हीं के यंगर भाई जो थे that is basically Mahadji Scindia, that Mahadji Scindia ultimately return back. Ultimately फिर इनके साथ साथ फिर सदाशिव भाऊ की जो वाइफ थी पार्वती, उनको भी बेसिकली इन्होंने पकड़ा और ज़बरदस्ती का उल्टा लेट के लेके आया। And as I told you only 15,000 soldier and after non combatant जो है ओनली दोज मेनी पीपल जो है they could return back to Gwalior by the end of the January 1761। And इसके बाद अल्टीमेटली एक फाइनल सेटलमेंट भी आया। इनफैक्ट इसके बाद अगर आप ऑप्शनल में देखोगे तो आपको थोड़ा सा लोकल लेवल पे जो हॉरर है वो भी देखने पड़ते हैं कि बैटल फील्ड में अल्टीमेटली Maratha हारने के बाद 14 जनवरी, 15 जनवरी एंड 16 जनवरी लोकल लेवल पे कत्लेआम मचा दिया। उस ज़माने में ब्रिटिश के बेसिकली जो बॉम्बे गैजेटी नाम का जो न्यूज़पेपर निकलता था उसके बेसिकली न्यूज़ रिपोर्टर थे John Hamilton, he was present on the battlefield and उनके साथ साथ फिर Kashiraj Pandit was also present on the battlefield. दोनों ने अल्टीमेटली हमको सेम डिजिट दे के रखा है कि combatant and after non combatant Maratha जो अल्टीमेटली जितने भी बचे उनको बैटल फील्ड पे खड़ा किया गया। खड़ा करने के बाद उसमें से जो एबल बॉडीड पर्सन थे, woman, thereafter children and thereafter able bodied person, इन लोगों को कैप्चर किया गया। रफली हम लोग को डिजिट मिलता है कि समवेयर अराउंड 1 लाख से लेके 1,80,000 जो है ये प्रिजनर ऑफ वॉर बनाए गए एंड इनको स्लेव बनाया गया। ये स्लेव जो अल्टीमेटली अहमद शाह अब्दाली ने क्या किया कि सेंट्रल एशिया में एंड आफ्टर बलूचिस्तान में बेच दिए। इनफैक्ट बलूचिस्तान में आज भी जो इंडिपेंडेंस मूवमेंट चलाने वाले जो लोग हैं यही Maratha कम्युनिटी के माने जाते हैं जो बैटल ऑफ पानीपत में अल्टीमेटली स्लेव बना के वहाँ पे बेचे गए थे।
एंड आफ्टर जो बचे कुचे लोग हैं, रफ डिजिट जाता है फोर्टी थाउजेंड टू एटी थाउजेंड के बीच में। तीन दिन के लिए, दैट इज फोर्टीन जनवरी, फिफ्टीन जनवरी, सिक्सटीन जनवरी, इनको बेसिकली स्लॉटर किया गया। एंड स्लॉटर भी सेम तरीके में पानी पिलाया जाएगा, गला काटा जाएगा। एंड ऐसा ऑलमोस्ट फोर्टी थाउजेंड से एटी थाउजेंड लोग जो है बैटल फील्ड में स्लॉटर करने पड़े। अल्टीमेटली अहमद शाह अब्दाली ने ये अलाउड क्यों करके रखा था? बिकॉज अहमद शाह अब्दाली के लिए प्रिकेरियस पोजीशन थी कि वो अफगान पर्सन था। एंड अफगान लोग जो है बेसिकली किंसमैन के ऊपर चलते हैं, फैमिली लॉयल्टी के ऊपर चलते हैं। एंड ये बैटल फील्ड में अल्टीमेटली अब्दाली को भी उतना ही ज़्यादा सिग्निफिकेंट डैमेज जो हुआ था। अब्दाली को जो डैमेज हुआ था इसका वजह से अल्टीमेटली अब्दाली को अपने सोल्जर को अलाउड करना पड़ा कि लोकल लेवल पे आप जो है मैसेकर करो। बट नॉनदलेस अक्टूबर 1760 से ही जब बेसिकली दोनों आर्मी एक दूसरे के सामने खड़ी हुई थी, तब से ही अल्टीमेटली सदाशिवराव भाऊ जो है पेशवास को मैसेज भेज रहा था कि भाई हेल्प लानी पड़ेगी, जल्दी लेके आओ। बट अनफॉर्चुनेटली पेशवा बालाजी बाजीराव को अपनी दूसरी शादी करनी थी। That marriage happened precisely on 27 December 1760 and 27 December 1760 was too late. Finally जनवरी के फर्स्ट वीक में बालाजी बाजीराव जो है अपना बेसिकली ऑलमोस्ट 80,000 का फोर्स लेके जो नॉर्थ की तरफ चल पड़े। But by and large basically it was too late. By the time period he reach up to the Gwalior, Abdali का लेटर जो है अल्टीमेटली उनके पास आया हुआ था। एंड अब्दाली ने क्लियरली बेसिकली अपोलॉजी की लेटर भेज के रखा था कि there is no reason to have animosity among us. Your son Vishwas Rao and your brother Sadashiv Rao died in the battle was unfortunate. Bhau started the battle, so I had to fight back unwillingly. And ये चार्ज ट्रू भी था, जैसा हमने देखा था कि इट वाज सदाशिवराव भाऊ जिसने बेसिकली 14 जनवरी के स्टार्टिंग में या फिर 14 जनवरी के अर्ली मॉर्निंग पे वॉर ड्रम बजाने चालू किए थे। Yet I feel, feel sorry for his death. Please continue your guardianship of Delhi as before. To that have I have no opposition. जो अब्दाली ने पहले भी बता के रखा था, सदाशिवराव भाऊ को भी प्रपोजल था कि भाई दिल्ली आपके अंडर रखो, सतलज के ऊपर वाली टेरिटरी मेरे को दे, दे दो। मराठास बेसिकली इसमें अड़ंगा डाल रहे थे। Only let Punjab until Satluj remain with us. Reinstate Shah Alam on Delhi's throne as you did before and let there be peace and friendship between us. This is my ardent desire. Grant me that desire. Ultimately circumstances जो है काफ़ी सिग्निफिकेंट अब्दाली के लिए बन चुके थे। अब्दाली भी ऑलमोस्ट एक लाख की आर्मी लेके आया हुआ था, जिसमें माना जाता है कि रफली सिक्सटी थाउजेंड टू सेवेंटी थाउजेंड का डेथ टोल अफगानिस्तान का भी था। तो इवन अफगान की पावर जो है, अब्दाली की पावर वो कर्टेल्ड थी। अल्टीमेटली यही आपको समझना पड़ेगा कि भाई बैटल ऑफ पानीपत के ऊपर ये चार्ज रखा जाता है कि this battle was fought to decide not who will become victorious और who will rule India, but to decide not और to but to decide who will not rule India. And ये क्यों है? बिकॉज मिलिट्री माइट जो है आपकी पूरी की पूरी पेरिश हो गई। मराठास के लिए तो ये पूरा का पूरा ब्लडी ब्लो ही था, बिकॉज ये ब्लडी ब्लो में अल्टीमेटली उनके ऑलमोस्ट दो क्रीम, दैट इज विश्वासराव भाऊ, सदाशिवराव भाऊ, ये मर गए। इसके साथ साथ मराठास का फैक्शनलिज्म अब ओपन होने वाला था, जो अभी मैंने एक्सप्लेन किया, होलकर एंड ये जो है दैट इज़ गायकवाड़ के बीच वाला। एंड इसी के साथ साथ अल्टीमेटली ऑलमोस्ट 27 मिलिट्री कमांडर जो टॉप रैंक मिलिट्री कमांडर थे वो भी बैटलफील्ड में मारे गए। सबसे वर्स्ट क्या हो सकता है, पूरी की पूरी हुजूरत कैवलरी खत्म हो गई। जो हुजूरत कैवलरी ने बड़ी मुश्किल से बाजीराव के टाइम से मेंटेन करके रखी हुई थी, अब वो भी खत्म हो गई। एंड मिडियल इंडिया में अगर आपके पास मिलिट्री माइट नहीं है तो आप पावर कैसे बचे। यही सेम डैमेज अब्दाली को भी हुआ, यही सेम डैमेज मराठास को भी हुआ। एंड दैट्स व्हाई the statement कि the battle decided battle decided who will not rule India. तो भाई अब्दाली एंड आफ्टर फिर मराठास दोनों अब इंडिया को रूल करने के पोजीशन में ये बैटल फील्ड के बाद जो है बेसिकली नहीं बचे थे। एंड वही अल्टीमेटली कि अब्दाली ने बेसिकली फिर इंडिया से निकलना ही बेहतर समझा। एंड आफ्टर उस जाने से पहले नॉर्थ इंडिया के जितने भी चीफटेन थे या फिर चीफ थे इंक्लूडिंग क्लाइव ऑफ इंडिया, उनको तक लेटर भेजे थे कि ultimately Shah Alam the second Delhi के थ्रोन पे बैठेगा एंड शाह आलम को उसका प्रोटेक्शन अवेलेबल है। फाइनली हम लोग को वही देखना है कि फिर रीजंस ऑफ Maratha डिफीट क्या है। तो इसमें मल्टीपल रीजन जो है हमको दिखाई देते हैं। सबसे पहले तो लार्ज आर्मी ऑफ अब्दाली, ये सबसे पहला एंड प्राइमरी रीजन माना जाता है। अब हम लोग को आठ सात आठ रीजन तो लाने पड़ेंगे ना, पाँच सात आठ रीजन की कहीं ना कहीं तो, तो सबसे पहले वही बोलेंगे कि अहमद शाह अब्दाली की जो आर्मी है वो लार्जर थी at any given period of the time sixty thousand plus, Marathas की आर्मी फोर्टी फाइव थाउजेंड प्लस। तो ये जो है बेसिकली जादूनाथ सरकार ने ही डिजिट दे के रखा था, उनका नाम अगर आप चाहो तो यूज़ करो, बट ये मैंने आपको पहले भी समझा के रखा था कि आप हिस्टोरियंस के नाम जीएस पेपर में यूज़ नहीं करोगे। ये क्यों यूज़ नहीं करोगे? बिकॉज ये एक अननेसेसरी सिग्नल जाता है पेपर चेकर को कि आप हिस्ट्री ऑप्शनल से हो। हिस्ट्री ऑप्शनल अगर हो तभी तो आप हिस्टोरियंस के नाम लिखोगे एंड फिर आपको मार्क्स नहीं आएंगे पेपर में, याद रखना है आपको। तो मैंने भले यहाँ पे आपको नाम दे के रखे, बस डिजिट याद रखो, ये हिस्टोरियन के नाम गलती से भी पेपर में मत लिखना, इससे मार्क ही कट हो जाएंगे, तो ये गलती नहीं करनी है। ऑप्शनल में तो आपको यूज़ करने पड़ते हैं जस्टिफिकेशन के लिए, मैंने नहीं बोला भाई हिस्टोरियन ने बोल के रखा हुआ है, पर जीएस में नहीं करोगे। वैसे अल्टीमेटली फिर लैक ऑफ द रिसोर्सेज हमने देखा हुआ था कि जनवरी 1764 तक, सॉरी 1761 तक कैंप में क्या कंडीशन जो है फैली हुई थी। Lack of alliance is also the reason, जो हम लोगों ने देखा हुआ था कि सूरजमल अकेला बेचारा आया हुआ था, तो उसने भी अल्टीमेटली मराठास को सपोर्ट करने से मना किया when Sadashiv Rao Bhau did not listen to his wise counsel. And उसने जो बसा बता के रखा था इसकी वजह से हम हार सकते हैं, अल्टीमेटली हुआ भी वही कि बैटल ऑफ पानीपत, ये पानीपत बुरा क्यों माना जाता है? बिकॉज इसमें मराठास ही खत्म नहीं हुए हैं, मराठास के साथ साथ जो दो लाख पिलग्रिम बेचारे गए थे पूरे Maratha पॉपुलेशन के, वो खत्म हो गए। इसका काउंटर करंट आया, counter current was Maratha nationalism across Maharashtra, जिसके लेटर ऑन हमको बात भी करनी है। देर आफ्टर फिर इंटरनल राइफ, जो अभी मैंने आपको बताया था, सदाशिवराव भाऊ वर्सेस मल्हार राव होलकर, ये वाले नाम जो आप यूज़ भी कर सकते थे। मल्हार राव होलकर के ऊपर अब क्रेडिबल एविडेंसेस हमारे पास है कि he was in contact with Najib Khan, Najibuddaula, एंड नाजिब के थ्रू अल्टीमेटली बैटल फील्ड में मल्हार राव रिट्रीट भी ले, ले चुके थे एंड मल्हार राव की ट्रेचरी अल्टीमेटली इनको भी पता चली and that's a Holkar versus Peshwa वाला एंगल जो काफ़ी सिग्निफिकेंटली डेवलप्ड हुआ। एंड यही एंगल की वजह से अब Maratha पॉलिटिक्स में से दो फैमिली जो है दूर होने वाली थी, एक होलकर फैमिली एंड आफ्टर एक गायकवाड़ फैमिली। एंड आफ्टर फिर lack of leadership, as I told you Kashiraj Pandit, he was eye witness of this battle, he was Diwan of Shujauddaula, दीवान थे बेसिकली शुजाउद्दौला के और अवध के। एंड उन्होंने लिख के रखा हुआ था या फिर उन्होंने बेसिकली ब्लेम किया सदाशिवराव भाऊ को कि अल्टीमेटली उसी के डिफेक्ट ऑफ कैरेक्टर की वजह से क्या हुआ है, Maratha हारे हुए हैं कि अगर उसने कास्टिस्ट स्लर नहीं दिए होते, Maratha मिलिट्री कमांडर की एडवाइस सुनी होती तो ये दिन इनको नहीं देखने पड़ते। And finally significance of battle में कुछ इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, ये स्टेटमेंट जैसे कि वैसे उठा के अल्टीमेटली आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो सबसे पहला जो notwithstanding the terrible losses in man power suffered on that field by Marathas, the disaster decided nothing. Disaster was felt as personal by almost every home in Maharashtra and every soul was steered by it to the rise of nation's call. As I told you थोड़े टाइम पहले कि अल्टीमेटली Maratha नेशनलिज्म के लिए बैटल ऑफ पानीपत जो यूज किया जाने वाला था later on, but apart from that this disaster decided nothing. In fact 1761 में अल्टीमेटली जैसे ही न्यूज़ बालाजी बाजीराव के पास पहुंची तो ultimately he also died by June 1761 by heart attack. इसके बाद अल्टीमेटली हमको दिखाई देता है कि कौन आया, देन माधवराव पेशवे आए। And Madhavrao ultimately was one of the greatest military commander of Maratha 1761 से लेके 1772 till his death. Ultimately Delhi तक का टेरिटरी इन्होंने वापस से कैप्चर कर भी लिया था। एंड दैट्स वाई फिर ये जीएस सरदेसाई का स्टेटमेंट। वैसे फिर जादूनाथ सरकार का कहना है कि this battle by removing nearly all great Maratha captain and statesman including Peshwa Balaji Bajirao left path absolutely open and easy to the guilty ambition of Raghunath Dada, the most infamous character of the Maratha history. इसके ऊपर हम पढ़ेंगे जब हम Maratha सिविल वॉर देखेंगे, एंग्लो Maratha वॉरफेयर में। In fact first Anglo Maratha warfare जो उसके रीजन ही थे Raghunath Dada and internal strife. Sydney Owen colonial historian है, उनका भी वही कहना है कि Maratha power was for time shattered to atoms and though the hydra headed monster was not killed, it was so effectively scorched that it remained practically quiescent until great British statesmen were in condition to cope with it and ultimately to master and disintegrate it. तो सिडनी ओवन का कहना है कि बैटल में अल्टीमेटली Maratha जो इफेक्टिवली डैमेज तो हो गए थे, खत्म नहीं हुए थे। ये खत्म करने का काम किसने करके रखा था, तो ब्रिटिशर्स ने करके रखा था। And it is true also. First, second and third Anglo Maratha warfare में ही अल्टीमेटली मराठास खत्म हुए हैं। ये बैटल फील्ड के बाद भी मराठास का पॉलिटिकल प्रेस्टीज जो है as I told you rise ही हुआ है। एंड आफ्टर फिर आर बी सरदेसाई, इनका स्टेटमेंट सबसे सिग्निफिकेंट है।
कि it is significant that while two combatants the Marathas and Musalmans were locked in deadly combat and the field of ancient Kurukshetra, Clive, the founder of British Empire in India, was on his way to England to explain the feasibility of his dream of an Indian empire to the great commoner Lord Chatham, the then Prime Minister of Britain. Ultimately Sardesai वाला स्टेटमेंट सिग्निफिकेंट इसी वजह से है बिकॉज ये स्टेटमेंट क्लियरली हम लोगों को वही इंडिकेट करता है कि क्या चल रहा है। तो अल्टीमेटली जब मराठाज एंड अफगान अपने बीच में जब लड़ रहे हैं तो रॉबर्ट क्लाइव ब्रिटेन में बैठा हुआ है एंड रॉबर्ट क्लाइव अपना प्लान ऑफ इंडिया जो है ब्रिटेन के डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल लीडर है उनको एक्सप्लेन कर रहा है। अल्टीमेटली हुआ भी वही कि लेटर ऑन हम लोग ये भी देखेंगे जब एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म में जाएंगे कि कैसे British government entangled themselves to the question of India starting from 1760, 1773, 1784 and thereafter 1793, ऐसे मल्टीपल एक्ट जो उन्होंने बनाए उसके थ्रू। तो अल्टीमेटली सारे स्टेटमेंट याद रखने हैं over the period of next eight to ten lecture जो है ये स्टेटमेंट को मैं आपको थोड़ा सा ब्रेक डाउन करके इसके अंदर का डाटा भी दूंगा, बट थोड़ा सा अपने लेवल पे आपको गैदर करना है। तो that will be it guys today, आज के लिए। अगेन जाने से पहले fifth October is basically the closing date if you want to join this particular batch and if specifically if you are preparing for 2024, 2024 के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो टाइम बहुत ही कम बचा है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखोगे एंड आफ्टर थोड़ा सा हरी अप करोगे because this is basically the last batch most probably 2024 के लिए जो मैं लॉन्च करने वाला हूँ। तो I hope to see you in the batch guys. अभी के लिए बस वही है कि बेसिकली फाउंडेशन टेस्ट सीरीज दोनों का एक्सेस आपको मिलेगा at a very affordable price. इसके ऊपर मैंने पहले के वीडियोस के एंड में भी काफ़ी चीज़ें बोल के रखे, तो थोड़ा सा देखोगे उसको if you are interested, and if you use my code you will get it at a very discounted price also. तो बैच जल्दी क्लोज हो रहा है दोस्तों 5th अक्टूबर को, तो if you are interested then obviously feel free to join the batch. And that will be it from my side. Again जाने से पहले you will get the access to this PPT as well as basically जो मैंने आपको बता के रखा था कि इसका दैट इज बिपिन चंद्रा का भी मैं आपको एक समरी दूंगा, तो वो तो मैंने देना चालू ही कर दिया है, वो भी पीपीटी भी to the Telegram channel of ours. अगर कोई पर्सनल क्वेश्चन रहेंगे तो इंस्टाग्राम पे भेजोगे। अभी तक मैंने पिछले दो हफ्ते में आई गेस रिप्लाई नहीं दिए है, but very soon I am going to give that reply. तो thank you so much guys, I will be stopping the session now. Will meet again for the next session tomorrow. थोड़ा सा एंग्लो Maratha वॉरफेयर एंड उसके पहले थोड़ा सा ब्रीफ एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ पेशवा जो हमको वो भी देखना है। ये मैंने आपको पहले ही बताया था कि पेशवास की सोसाइटी एंड इकोनॉमी हम लोग नहीं पढ़ते। क्यों नहीं पढ़ते हैं? Because society and after economy जो ब्राह्मणिकल सिस्टम के ऊपर बैठी हुई थी, तो वो वाली चीज़ें जो मॉडर्न इंडिया में हम लोगों को नहीं पढ़नी है। Modern India is by and large क्या है, पॉलिटिकल ओरिएंटेड हिस्ट्री है। तो जैसे हम लोगों ने एंशिएंट एंड मीडियल में इलेबोरेट जाके पढ़ा था कि सोसाइटी एंड इकोनॉमी, तो वैसे मॉडर्न इंडिया में ये नहीं पढ़वाया जाता बिकॉज ऑब्वियसली अब मॉडर्न इंडिया में वो पुरानी बातों की बातें करके कोई सेंस नहीं बनता है। तो सिर्फ पॉलिटिकल पॉलिटिकल हिस्ट्री ही पढ़नी है। तो that is what we are going to do कि अब एडमिनिस्ट्रेशन देखेंगे and after civil war and after फिर Anglo Maratha warfare. So that is something for the next lecture. Most probably एक दो दिन का गैप भी रहेगा बीच में, इसको थोड़ा सा संभाल के देखोगे। तो I will be stopping the session now.
Will meet very soon, एक दो दिन एट द मोस्ट, एक दो दिन में वापस से I will be putting two to three more videos. Thank you so much guys, I will be stopping the session now. Okay.
Studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।